आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
देखो क्वेश्चन में कहा गया a shopkeeper had 45 KG good quality of rice. देखो गुड क्वालिटी के राइस थे उसके पास 45 केजी के। दूसरा हमें बताया गया कि ही mixed with 15 KG of bad quality of rice, और 15 केजी जो है बैड क्वालिटी के राइस उसने 45 केजी गुड क्वालिटी के राइस के साथ मिक्स कर दिए। Then he pack the rice in 250 gram packet. अब देखो उसने उसके बाद पैकिंग की 250 ग्राम के पैकेट में, मतलब कि एक पैकेट में उसने 250 ग्राम जो है राइस ऐड किए। अब क्वेश्चन हमसे पूछ रहा है how many packets of rice did he get, तो उसे कितने जो है पैकेट राइस के मिलेंगे। अब जब उसने 45 45 केजी और 15 केजी को मिक्स कर दिया, तो सबसे पहले फर्स्ट का हम आंसर फाइंड आउट करेंगे। फर्स्ट के लिए हम कह सकते हैं कि total quantity, total, total quantity, quantity of rice shopkeeper, shopkeeper gets after, after mixing. Mix करने के बाद उसे टोटल राइस की क्वांटिटी कितनी मिली करेंगे। तो देखो कुछ तो गुड क्वालिटी के थे, कुछ बैड के थे, कितना कितना था 45 केजी एंड 15 केजी, तो 45 केजी प्लस 15 केजी दोनों को हम आएंगे तो हमारे पास कितना आ गया 45 प्लस 15 ऐड करेंगे तो 60 केजी आ गया। टोटल 60 केजी राइस आ गया। अब देखो उसने जो है पैकिंग जो की है वो ग्राम्स में किया, ग्राम्स में किया तो 60 केजी को हम ग्राम्स में कन्वर्ट कर लेंगे। हम कह सकते हैं कि 60 मल्टीप्लाई बाय 1000 अगर हम कर दें तो ये ग्राम्स में आ जाएगी वैल्यू, क्योंकि because हमें पता है कि एक केजी जो है वो किसके इक्वल होता है, 1000 ग्राम्स के इक्वल होता है। तो एक केजी में 1000 ग्राम, तो 60 में कितना हो जाएंगे, 60 मल्टीप्लाई बाय 1000 कर दिया हमने, तो ये आ गया हमारे पास यहाँ से 60,000 ग्राम्स। ठीक है, अब देखो एक ग्राम में जो है उसने कितना 250 ग्राम जो है एक पैकेट में जो है उसने 250 ग्राम जो है राइस ऐड किया है। तो यहां से हम कह सकते हैं कि rice number of packets, number of packets of 250 gram, 250 grams required, required to pack, to pack 60,000 gram, 60,000 gram rice is equal to, अब देखो एक पैकेट में जो 250 ग्राम आ रहा है तो छः साठ हजार जो ग्राम जो राइस है उसके पास उसे पैक करने के लिए कितने पैकेट्स चाहिए, उसके लिए हम करेंगे 60,000। देखो टोटल क्वांटिटी है उसके पास, और जो एक पैकेट की क्वांटिटी है उससे डिवाइड कर देंगे। एक पैकेट में कितना राइस आएगा, 250 ग्राम राइस आएगा। तो यहाँ से नंबर ऑफ पैकेट हमारे पास आ जाएगा 250 ग्राम के कितने पैकेट्स लगेंगे। तो देखो 0 से 0 को हम कैंसिल आउट कर सकते हैं, अगर 5 से काटे तो ये 5 टाइम चला गया, इसे 5 से काटेंगे तो देखो 1 टाइम 1 बच गया तो 2 टाइम 0 0, 5 से दोबारा काट देते हैं तो 1 टाइम चला गया, 5 से 5 2 या 10 हो गया हमारे पास, 2 बच गया तो 4 टाइम्स चला गया।
देखो फाइव फोर ट्वेंटी हो गया और जीरो, तो नंबर ऑफ पैकेट्स यहाँ से हमारे पास आ गया 240। ग्राम से ग्राम को हम कैंसिल कर देंगे तो नंबर ऑफ पैकेट्स हमारे पास 240 आ गया। अब फर्स्ट का आंसर तो आ गया हमारा कि how many packets of rice did he get, तो हम कह सकते हैं कि उसे कितने पैकेट मिले, ये पैकेट्स आया तो दो, दो सौ चालीस पैकेट्स उसे मिल गए, ठीक है। सेकंड क्वेश्चन में हमें सेकंड जो पार्ट है उसमें क्या पूछ रहा है, if each packet was sold at rupees thirty two then how much money did he earn, तो उसे कितना पैसा मिला। तो हम कह सकते हैं कि selling price, selling price of one packet, selling price of one packet, one packet is equal to कितना है, थर्टी टू रुपीज हमें गिवन है। तो हमें फाइंड आउट करना है 240 पैकेट्स का। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, हम कह सकते हैं कि selling price of 240 packets will be equal to बत्तीस रुपीज। देखो एक का प्राइस है तो 240 एक पैकेट से ज्यादा है, तो ज्यादा के लिए हम क्या करेंगे, मल्टीप्लाई करेंगे, तो मल्टीप्लाई बाय 240 कर दिया, 240 इंटू थर्टी टू करेंगे हमारे पास आएगा seven six eight zero rupees. तो हम कह सकते हैं कि उसके, उसका total selling price seven six eight zero rupees आ गया। तो उसने कितने में सेल किया, सेवन सिक्स एट जीरो में, और पैकेट्स जो है फर्स्ट का आंसर कितना, टू फोर्टी पैकेट्स है, तो फर्स्ट का आंसर टू फोर्टी हो गया, सेकंड का answer seven six eight zero rupees हो गया हमारे पास। तो देखो फर्स्ट का आंसर अगर हम बात करें सेकंड ऑप्शन में हमें गिवन है टू फोर्टी और सेकंड में गिव, सेकंड पार्ट का जो आंसर है वो गिवन है सेवन सिक्स एट जीरो, जो कि हमारा मैच कर रहा है। तो हम कह सकते हैं कि फर्स्ट और सेकंड दोनों का आंसर मैच कर रहा है, मतलब कि option two is correct answer to this question. Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।